गणपति बप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया। आप सभी को गणेश चतुर्थी की किरण आनंद की तरफ से दिल से हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, अपनी लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था गणेश चतुर्थी का त्यौहार किस दिन है, क्या उसका शुभ समय है। गणेश चतुर्थी पर आप जब अपने घर पे गणपति बापा को लेकर आते हैं तो उनकी किस विधि विधान से पूजा करनी चाहिए, और साथ ही अगर आप गृहस्थ आश्रम में हो और घर पे गणेश चतुर्थी के दिन गणपति बापा को लेकर आ रहे हो तो कौन सी दिशा की ओर सूंड वाले गणपति बापा की स्थापना आपको घर में करनी चाहिए। आज इस वीडियो में अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। आज आपसे बात करूंगी कि मेष से लेकर मीन राशि वालों को कौन से रंग के गणपति बापा घर में लाने चाहिए जिससे उनकी सुख समृद्धि, उन्हें यश की प्राप्ति हो, उन्हें मनोकामनाओं की उनकी पूर्ति हो। और साथ ही मूलांक 1 से लेकर 9 वाले गणपति बापा को कौन सा भोग चढ़ाएं जिससे गणपति बापा प्रसन्न हो और उनकी सारी इच्छाओं की पूर्ति हो। तो चलिए बात करते हैं मेष राशि। मेष, सिंह और वृश्चिक, इन तीन राशि वालों को लाल या सिंदूरी रंग के गणपति बापा जी की मूर्ति को घर में लाना चाहिए और उसकी पूजा करनी चाहिए। इसी तरह वृष, कर्क और तुला, इन्हें सफेद या हल्के क्रीम रंग के गणपति बापा जी को घर में लाना चाहिए और विधि विधान से उनकी पूजा करनी चाहिए। मिथुन और कन्या राशि वालों को हल्के हरे रंग के गणपति बापा को घर में लाना चाहिए और विधि विधान से उनकी पूजा करनी चाहिए। धनु और मीन राशि वालों को पीले रंग के गणपति बापा जी को घर में लाना चाहिए और विधि विधान से उनकी पूजा अर्चना करनी चाहिए। उसी तरह मकर और कुंभ राशि वालों को हल्के नीले रंग के गणपति बापा जी को घर में लाना चाहिए और उनकी पूजा करनी चाहिए। अगर आप अपनी राशि अनुसार गणपति बापा के इस रंग की मूर्ति को घर में लाते हैं तो आप यशस्वी होते हैं, धन की प्राप्ति होती है, आपकी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। और आप अगर अपनी लाइफ में प्रॉब्लम से निकल रहे हैं, किसी भी तरह की, फाइनेंशियली है, पर्सनल है, प्रोफेशनल है, आप देखेंगे कि इन 10 दिनों में भगवान जी आपकी हर इच्छा को पूर्ण करेंगे। अब बात करती हूँ कि मूलांक 1 से लेकर 9 मूलांक वाले किस प्रसाद का भोग गणपति बापा को लगा सकते हैं। वो लोग जिनका जन्म किसी भी महीने की 1, 10, 19, 28 को हुआ है, वो आटे के लड्डुओं का भोग गणपति बापा को लगाएं। वो लोग जिनका जन्म किसी भी महीने की 2, 11, 20, 29 को हुआ है, वो सफेद रंग की मिठाई गणपति बापा को चढ़ा सकते हैं, चाहे उसमें वो खीर का भोग लगाएं और भगवान श्री ganeshji को सफेद फूल भी अर्पित कर सकते हैं। जिनका जन्म किसी भी महीने की 3, 12, 21, 30 को हुआ है, वो पंचमेवा डालकर खीर बनाएं और उसका भोग गणपति बापा को लगाएं। जिनका जन्म किसी भी महीने की 4, 13, 22 और 31 को हुआ है, वो दूध में हरी इलायची उबालकर गणपति बापा को उसका भोग लगाएं। जिनका जन्म किसी भी महीने की 5, 14 और 23 को हुआ है, वो हरी मूंग के लड्डुओं का भोग गणपति बापा को लगाएं। जिनका जन्म किसी भी महीने की 6, 15 और 24 को हुआ है, वो मिश्री का भोग लगाकर गणपति बापा को और छोटी कन्याओं में उस मिश्री को बांट दें। जिनका जन्म किसी भी महीने की 7, 16 और 25 को हुआ है, वो नारियल के लड्डुओं का भोग गणपति बापा को लगाएं। जिनका जन्म किसी भी महीने की 8, 17 या 26 को हुआ है, वो बेसन का हलवा बनाएं या बेसन के लड्डू हों, उनका भोग आप गणपति बापा को लगाएं। और जिनका जन्म किसी भी महीने की 9, 18 और 27 को हुआ हो, वो भगवान श्री ganeshji को लाल फूल भी अर्पित कर सकते हैं और पंचमेवा डाल के खीर का भोग भी गणपति बापा को लगा सकते हैं। तो ये थे दर्शकों, मेष से लेकर मीन राशि वाले कौन से रंग के गणपति बापा घर में लेकर आए और मूलांक 1 से लेकर 9 वाले कौन से प्रसाद का भोग गणपति बापा को लगाएं, जिससे गणपति बापा उनकी सारी इच्छाएं पूरी करें, उन्हें यश, मान, कीर्ति प्राप्त हो, आपकी सारी मुश्किलों का हल दूर हो। गणपति बापा का आशीर्वाद आप सबके ऊपर ऐसे ही बना रहे, ऐसी मेरी दिल से कामना है। अपनी नेक्स्ट वीडियो में मैं छोटे-छोटे कुछ उपाय लेकर आऊंगी जो आप गणेश चतुर्थी और गणेश चतुर्दशी के बीच के इन दिनों में आप कर सकते हैं। अगर आप बच्चों से परेशान हैं, अगर हस्बैंड वाइफ के बीच में कोई प्रॉब्लम चल रही है, अगर आप धन की किसी प्रॉब्लम से सफ़र कर रहे हैं, तो आप छोटे-छोटे ये उपाय इन 10 दिनों में कर सकते हैं और अपनी सारी प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में आपकी प्रॉब्लम्स और उनके उपायों के साथ।